दर्शाइए कि प्रत्येक धनात्मक सम पूर्णांक, क्या कहा है? धनात्मक सम, सम याद रखना, सम पूर्णांक दो क्यू के रूप का होता है तथा प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक, विषम पूर्णांक याद रखना दो क्यू जोड़ एक के रूप का होता है, जहाँ क्यू कोई पूर्णांक है। <coughs> सम पूर्णांक और विषम पूर्णांक तो याद होगा आप लोग का। सम संख्या विषम संख्या पता है ना? सम संख्या क्या होता है? जो सम संख्या क्या होता है? जो दो से भाग लग जाए या जिसका जोड़ा हो, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, इन सब का जोड़ा है, ये सारे सम संख्या हो गए। विषम संख्या बिना जोड़ा वाला, बिना जोड़ा वाला जो दो से भाग न लगे, एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, इस तरह से ये सारे विषम संख्या हो गए, राइट। सम संख्या और विषम संख्या क्लियर हो गया। अब हमें बताना है कि कोई भी जो सम संख्या होता है वो दो क्यू के रूप का होता है, ठीक है। किसके रूप का होता है? दो क्यू के रूप का होता है। देखो ये यूक्लिड विभाजन प्रमेय का पर है, ध्यान दो। दो क्यू जोड़ अगर हम जीरो कर दे कोई दिक्कत, ये मेरा है भाजक, दो क्या है भाजक, और ये क्यू भागफल और ये शेषफल। तो देखो सम संख्याओं को यदि हम दो से भाग करेंगे तो शेषफल क्या आएगा? हमेशा शून्य ही आएगा। जैसे दो से यदि हम दो को भाग करेंगे तो एक बार में दो दो नहीं, दो का दो, शेषफल क्या आ गया? शून्य आ गया। ये दो और ये ये क्यू है, ये है क्यू, तो दो क्यू, शेषफल कितना आ गया? जीरो। देखो सम संख्या दो क्यू के रूप का आ गया। <clears throat> यदि हम चार को भाग करेंगे तो देखो दो दूनी चार, शेषफल शून्य आ गया। ये मेरा क्यू है, ये दो और ये क्यू, दो क्यू के रूप का हो गया। यदि हम दो से छः को भाग करेंगे तो द्वितीय छः हो गया, शेषफल क्या आ गया? शून्य आ गया। ये दो और ये क्यू, यानी दो क्यू के रूप का आ गया। क्यू कोई पूर्णांक है, क्यू कुछ भी हो सकता है, तो किसी भी सम संख्या को यदि हम भाग करेंगे दो से तो वो दो क्यू के ही रूप का होगा। क्लियर? <clears throat> ये एक बार और समझ लो। देखो कोई भी सम संख्या ले लेते हैं, मान के चलते हैं <clears throat> एक सौ ले लेते, सॉरी एक सौ दो ले लेते हैं, हम दो से भाग करेंगे, ठीक है। तो देखो पांच दूनी दस हो गया, इधर दो बच गया, फिर दो एका दो, शेषफल जीरो। तो देखो ये दो और ये ये है मेरा क्यू, ठीक है? तो दो क्यू दो गुना इक्यावन हुआ ना जी? दो गुना इक्यावन हुआ तो ये दो और ये इक्यावन को हम क्यू बोलते हैं। क्यू कोई पूर्णांक है, कुछ भी हो सकता है। तो दो क्यू के रूप का हुआ, यानी जो सम पूर्णांक होता है वो दो क्यू के रूप का ही होता है, यदि हम दो से भाग करेंगे तो। क्लियर? <clears throat> कोई भी सम संख्या है, यदि हम उसको दो से भाग करते हैं, किससे भाग करते हैं? दो से। यहाँ दो दिखाया हुआ है, दो क्यू, दो क्यू ना, तो दो से भाग करना है, ठीक है? किससे भाग करना है? दो से, ठीक है? तो जब हम किसी समपूर्णांक को दो से भाग करेंगे तो शेषफल क्या आएगा? शून्य आएगा, यानी वो दो क्यू के रूप का ही होगा। और वहीं जब हम किसी विषम पूर्णांक को दो से भाग करेंगे तो वो दो क्यू जोड़ दो क्यू जोड़ एक के रूप का ही होगा। क्यू क्या है? कोई पूर्णांक है। जैसे हम यदि तेरह को भाग करते हैं दो से तो क्या हो जाए? छह दूनी बारह, शेषफल क्या क्या? एक। ये जो छह है इसको हम क्यू बोलेंगे, तो ये दो और ये क्यू, ये हुआ ना दो गुना छह जोड़ एक, ठीक है? तो ये जो छह है ये हम क्यू मान लेते हैं, क्यू कोई पूर्णांक है, तो हो गया ये दो और ये क्यू जोड़ एक। अगर हम दो से हम किसी और संख्या को भाग लेते हैं, किसी और संख्या माने सिर्फ विषम पूर्णांक को ही लेना है। जैसे हम यदि 25 को लेते हैं, 25 मेरा विषम पूर्णांक है, विषम संख्या है, इसको हम दो से भाग करेंगे तो ये भी दो क्यू जोड़ एक के ही रूप का होगा। दो से भाग करेंगे, दो एका दो, पांच उतरेगा, दो दूनी चार करोगे, शेषफल एक आ जाएगा, ठीक है? तो ये दो और ये ये जो बारह है ये मेरा क्यू है और ये एक है, तो देखो दो और बारह को गुना करेंगे जोड़ एक तो कितना हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा ना। तो ये क्या हो गया? दो, बारह मेरा क्यू और शेषफल मेरा एक है, ये हो गया हमारा ए। तो ये जो हमारा है विषम पूर्णांक, यानी कि हम ये समझें कि जितने भी विषम संख्याएं हैं, जितनी भी विषम संख्याएं हैं उन सभी को यदि हम दो से भाग करेंगे, किससे भाग करेंगे? <laughs> दो से भाग करेंगे तो शेषफल कितना बचेगा? एक बचेगा। शेषफल कितना बचेगा? एक बचेगा, ठीक है? तो हमें यही दिखाना है। चलो अब हम इसको लिखेंगे कैसे वो समझते हैं। <clears throat> समझ में आया? अभी हम लोगों ने काफी चीजें समझा कि जितने भी सम संख्याएं हैं उनको यदि हम दो से भाग करेंगे तो किस रूप का होगा? वो दो क्यू के रूप का होगा। जब हम किसी विषम पूर्णांक को दो से भाग करेंगे तो क्या मिलेगा? <coughs> दो क्यू जोड़ एक मिलेगा, ठीक है? चलो क्यू क्या है? तो क्यू कोई पूर्णांक है, कोई सा भी कुछ भी हो, जो भाग देने के लिए होगा, जो भागफल होगा वो हमारा क्यू हो जाएगा, ठीक है? चलो अब हम यहां लिखेंगे, वही हल तो लिखना ही है। सबसे पहले लिखेंगे हल, ठीक है। और उसके बाद लिखेंगे माना कि ए कोई धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक पूर्णांक है, मान लिया ए क्या है मेरा, धनात्मक पूर्णांक है। उसके बाद बी क्या हो जाएगा, तथा बी बराबर यहाँ दो लिखेंगे क्योंकि यहाँ दो दिया हुआ है, दो क्यू दो क्यू जोड़ एक, ठीक है। तो ये मेरा भाजक है, ये क्या है, भाजक है, तो भाजक को हमें जो दिया हुआ है वो लिख लेना है। बी मेरा दिया हुआ है, बी बराबर दो हो गया, <clears throat> ठीक है। अब हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन <coughs> प्रमेयिका से, ठीक है। <coughs> इतना लिख लिया। उसके बाद हमें क्या करना है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका क्या होता है, ए बराबर है ना, लिखेंगे ए बराबर दो क्यू जोड़ आर, ठीक है। ये हमारा बी है, बी हम लोग का दिया हुआ है दो, तो दो क्यू जोड़ आर लिखेंगे। और आर क्या होता है, ये जो आर होता है बी से छोटा होता है, बी बड़ा होता है और आर छोटा है। शेष भाजक से शेषफल हमेशा ही क्या होता है, छोटा होता है। कभी भी शेषफल और भाजक बराबर नहीं होगा। क्या ऐसा हो सकता है? देखो अगर हम दो से भाग करेंगे, जैसे यहाँ दस लिख दिए, ठीक है, तो क्या ऐसे करोगे चार दूनी आठ और यहाँ शेषफल दो बच जाएगा, ऐसे करोगे? कतई नहीं करोगे, क्योंकि इसके बराबर होगा ही नहीं, ठीक है, क्लियर। <coughs> अब कहते हैं जो आर है वो क्या हो सकता है, जीरो से बड़ा, जीरो से हमेशा ही बड़ा होता है, या फिर जीरो हो सकता है, शेषफल जीरो हो सकता है या जीरो से बड़ा, ठीक है। लिखेंगे यहाँ, यहाँ आर का संभावित मान क्या क्या हो सकता है, जीरो एक, या तो शेषफल जीरो हो सकता है या शेषफल एक बच सकता है ना, क्लियर। उसके बाद यहाँ लिखेंगे जब आर बराबर जीरो हो, जब आर का मान क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो ए कितना हो जाएगा, दो क्यू जोड़ जीरो। इसी को लेना है, ये मेरा यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका है, इसी को लेना है, ठीक है, और यहाँ दिखा देना है, क्लियर।
<coughs> इसको थोड़ा आगे बढ़ा सकते हैं, या ए बराबर दो क्यू हो गया, ए बराबर क्या हो गया, दो क्यू हो गया। <clears throat> उसके बाद आर बराबर जब हमारा एक हो जाए, शेष यदि एक बच जाता है तो ए बराबर क्या हो जाएगा, दो क्यू जोड़ एक। इतना हम लोगों ने लिख लिया। उसके बाद यहां लिखेंगे स्पष्ट है दो क्यू, ये जो दो क्यू है ये धनात्मक समपूर्णांक है। क्या है? धनात्मक समपूर्णांक है, धनात्मक समपूर्णांक है। तथा ये जो दो क्यू जो <coughs> एक है, दो क्यू जोड़ एक, एक जो है धनात्मक विषम पूर्णांक है। बस इतनी सी बात है, इतना ही हमें लिखना था, सो हम लोगों ने लिख डाला। क्लियर? जब शेषफल जीरो हो जाए, कोई सम संख्या है, सम संख्या को जब हम लोग दो से भाग करेंगे तो शेषफल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। या जब शेषफल जीरो हो जाएगा तो हम बोलेंगे वो क्या है, सम संख्या है। कोई हम लोगों से पूछेगा कि देखो जी एक सम संख्या है, क्या है, एक सम संख्या है, अब बताओ यदि हम उसे दो से भाग करेंगे तो शेषफल कितना बचेगा? भाई सम संख्या है, दो से भाग करेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। हम्म? या हम लोगों से ये पूछे <clears throat> बताओ जी दो से हम किसी संख्या को भाग करेंगे, दो से क्या करेंगे, किसी संख्या को भाग करेंगे, जब हम दो से भाग करेंगे तो बताओ अगर शेषफल जीरो आ जाए तो वो संख्या कौन सी होगा, सम संख्या होगा या विषम संख्या होगा? तो फट से जवाब देना भाई दो से भाग करेंगे शेषफल जीरो आ जाएगा, तो दो से भाग करने पर शेषफल जीरो किसका आता है, सम संख्या का ही आता है। ठीक है, फिर यदि जब शेषफल एक बच जाए, आर हमारा क्या हो जाए, एक हो जाए, शेष क्या हो जाए, एक हो जाए, तो हम क्या कहेंगे, वो विषम संख्या है। दो से भाग करेंगे, दो से भाग करेंगे और शेषफल एक बच जाएगा, मतलब वो क्या है, विषम संख्या है। <coughs> क्लियर? तो बस इसको ऐसे ही लिखना है, इतनी सी लिखना है, बस हो गया, ये हम लोग का बनकर तैयार हो गया। क्लियर?